तो दोस्तों, आज इस video में हम जानेंगे india से saudi arabia जाने का नियम और इस video में हम ये भी जानेंगे कि अभी कौन-कौन सा कंट्री ने फ़्लाइट खोला है और कौन-कौन सा कंट्री ने अभी फ़्लाइट पे सस्पेंड रखा हुआ है। तो क्या अभी हम india से saudi arabia जाएंगे तो क्या पचास साठ हज़ार रुपया में जा सकते हैं या फिर एक लाख से ऊपर अभी लग सकता है। तो मैं एक ऐसा कंट्री का नाम बताऊंगा जहां आप जाएंगे और वहां पे अगर आप चौदह दिन बिता देते हैं तो आपको कम पैसा में ही होटल का क्वारंटाइन पैकेज मिल सकता है और आपको वीज़ा भी नहीं लगेगा, सिर्फ एंट्री वीज़ा आपको लगेगा जाने के लिए। लेकिन आप उस कंट्री में जाते हैं तो आपको फ़्लाइट से ही जाना पड़ेगा। और मैं यहाँ पे आपको छः कंट्री का नाम बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि अगर आप india से saudi जाते हैं तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, कितना घंटा पहले आपको जो है पीसीआर टेस्ट करवाना होगा, सारा डिटेल्स मैं आपको इस video में बताने वाला हूँ। पहला हम यहाँ पे बात करते हैं कंट्री के बारे में कि आप अभी के स्थिति में कौन कंट्री जाके saudi arabia में एंट्री कर सकते हैं सस्ते रेट में। तो देखिए, नेपाल गवर्नमेंट के बारे में बात करें तो नेपाल गवर्नमेंट ने बीच में फ़्लाइट पे सस्पेंड रखा हुआ तीन चार महीना पहले, लेकिन अभी अगर आप नेपाल जाना चाहते हैं तो आराम से आप नेपाल का टिकट लेके saudi arabia जा सकते हैं। चौदह दिन सिर्फ आपको वहाँ पे बिताना पड़ेगा, उसके बाद आप saudi arabia जा सकते हैं। आप लोगों को पता ही है कि जो लोग वैक्सीन saudi arabia का लिए हैं वही लोग अभी डायरेक्ट फ़्लाइट में जा रहे हैं, लेकिन जो लोग नहीं लिए हैं वो लोग परेशान हैं कि हम किस तरीके से saudi arabia जाएं और क्या-क्या करना होगा। तो मैं आपको बता देता हूँ वैक्सीन के बारे में। अगर आप saudi arabia जाते हैं तो आपको मुकीम पोर्टल पे बहत्तर घंटा पहले ही आपको एक फॉर्म भरना होगा। जैसे कि ऑनलाइन आपको किसी से भरवा लीजिएगा या फिर आप खुद से भी भर सकते हैं बहत्तर घंटा पहले, मतलब कि तीन दिन पहले आपको मुकीम वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन करना होगा। आपका पासपोर्ट नंबर, आपका फ़्लाइट नंबर क्या है, आप कौन-कौन सा वैक्सीन लिए हैं या फिर नहीं लिए हैं, सारा जानकारी आपको मुकीम पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन करना होगा। और एक नया वेबसाइट आया है, उसका नाम है मुकुद, उस पर भी आप जो है रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तीसरा है ई सर्विस पोर्टल, उस पर भी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो अभी नया में आया है मुकुद, उस पर आप रजिस्ट्रेशन करके saudi arabia में भी जा सकते हैं। यहाँ पे बात करें पहला कंट्री तो आपको सस्ता में आ जाएगा, आपको ना वीज़ा लेना है तो नेपाल अभी की स्थिति में सही है। दूसरा कंट्री के बारे में बात करें तो अभी की स्थिति में मालदीव सही है। आपको पता ही है कि मालदीव मालदीव गवर्नमेंट ने पहले ही अनाउंसमेंट कर दिया कि जो लोग मालदीव आएंगे वो आ सकते हैं, एशिया कंट्री के जितने भी लोग हैं वो आ सकते हैं, india पाकिस्तान जहाँ से भी हो वो लोग मालदीव का ट्रैवलिंग कर सकते हैं। और तीसरा में आ जाता है दुबई। दुबई गवर्नमेंट ने तो फ़्लाइट सस्पेंड ही रखा था, लेकिन दुबई गवर्नमेंट ने भी खोल दिया है, तो आप विजिट वीज़ा ले करके आप दुबई जा सकते हैं, चौदह दिन बिता लेते हैं दुबई में।
मतलब कि बारह दिन अगर आप बिता लेते हैं तो आपको ग्यारहवां दिन मुकीम वेबसाइट पे फॉर्म फिल कर देना है कि हाँ हमने दोनों डोज वैक्सीन कंप्लीट कर लिए हैं, हमारे पास ओरिजिनल सर्टिफिकेट है। तो लगभग आपको अगर नेपाल जाते हैं तो देखिए फ़्लाइट का टिकट के बारे में बात करें तो अभी बहुत टिकट का रेट कम चल रहा है। तो नेपाल जाते हैं तो लगभग अस्सी नब्बे हज़ार पकड़ के चलिए। अगर आप दोनों डोज इंडिया में कंप्लीट किए तो क्वारंटाइन के बारे में बात करें तो क्वारंटाइन का पैसा भी नेपाल में होटल का क्वारंटाइन का बहुत सस्ता है। अगर आप दुबई जाते हैं तो लगभग तीन हज़ार, चार हज़ार, कतार जाते हैं तो तीन हज़ार, चार हज़ार इसी तरीके से चल रहा है। मालदीव जाते हैं तो मालदीव का क्या है, मालदीव में आपको पहले बुकिंग करना होगा, उसके बाद जब आप होटल में जाते हैं तो आपको वहाँ पे कैश पेमेंट करना होगा, क्योंकि ऑनलाइन सिस्टम मैं बहुत बार चेक किया हूँ। तो मालदीव का होटल बुकिंग ऑनलाइन नहीं पेमेंट होता है और कितना होटल बुकिंग होता भी है तो ऑनलाइन पेमेंट लेता भी है। लेकिन आप पूरा कंफर्म कर लीजिए कि हमें मालदीव ही जाना है या फिर हमें नेपाल ही जाना है, तभी आप जो है टिकट निकालें। अभी की स्थिति में बहुत ऐसा एयरलाइंस है जो कि इंडिया से डायरेक्ट फ़्लाइट जा रहा है, सऊदी अरब एयर इंडिया एक्सप्रेस भी जा रहा है, लेकिन अभी वही लोग जा रहा है जो दोनों डोज वैक्सीन कंप्लीट कर लिए हैं। जो लोग नहीं किए हैं उन लोगों के लिए पुराना ही नियम है। तो खुशखबरी ये था कि आप जो है अभी की स्थिति में नेपाल जाके सऊदी अरब आराम से आ सकते हैं। तो दोस्तों ये था कुछ फ़्लाइट से रिलेटेड जानकारी और वैक्सीन से रिलेटेड जानकारी, क्योंकि बहुत लोग ये कमेंट कर रहे थे कि हमारे पास नया वीज़ा है, हम किस तरीके से सऊदी अरब जाएंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ।